टोटल जो नेताओं ने आज कांग्रेस छोड़ी, वो मैंने लिस्ट देखी, उसमें से सिर्फ चार नेता ऐसे हैं जिनसे कि मैं मानता हूं कि वो उनने कांग्रेस छोड़ी है तो कांग्रेस को नुकसान होगा। अब खिलाड़ीलाल बैरवा को वो कांग्रेस में रह के भी क्या करते, वो इंडिपेंडेंट खड़े हुए, तेरह सौ निन्यानवे वोट आए। उनने क्या उनका कंट्रीब्यूशन है बसेड़ी में? एक सिंगल चीज़ का उनका कंट्रीब्यूशन नहीं है। लोग बाग थक गए थे उनकी शक्ल देख के। देखिए, हर आदमी की अपनी अलग-अलग परिस्थिति होती है। किसी को ईडी की प्रॉब्लम हो जाती है, किसी को कुछ प्रॉब्लम हो जाती है, हर आदमी की अलग-अलग परिस्थिति है। अब खिलाड़ीलाल बैरवा मुश्किल से एमपी बने थे यहाँ पर, उनको विधायक बना दिया कांग्रेस ने। अब वो कांग्रेस के खिलाफ ही बोलने लगे। उनका कंट्रीब्यूशन बताओ ना धौलपुर की पॉलिटिक्स में क्या है भाई। अभी हम पच्चीस जीरो हैं, दो बार से हम पच्चीस जीरो हैं, तो हमारे पास लूज करने के लिए तो कुछ है नहीं, हमारे पास तो गेन करने के लिए ही है। यदि हम पाँच छः सीटें भी जीतते हैं, उनकी महत्वाकांक्षा थी कि मुझे डिप्टी चीफ मिनिस्टर बना दिया जाए। अरे यार, पहली बार के एमएलए कोई डिप्टी चीफ मिनिस्टर बना रहा है क्या? आप सब जगह अनाउंस करते फिरते थे, आपको भी अनाउंस करा, धौलपुर के पेपरों में निकलवा दिया कि मैं डिप्टी चीफ मिनिस्टर बन जाऊंगा।
रंगों का त्योहार आने वाला है और मौसम भी बदल रहा है। राजस्थान की राजनीति की बात करें तो राजस्थान की राजनीति में भी इस समय जो माहौल चल रहा है वो माहौल गर्म है और मौसम के साथ-साथ नेता भी पाला बदल रहे हैं। कांग्रेस के कई दिग्गज नेताओं ने आज बीजेपी का दामन थामा है। हमारे साथ मौजूद हैं रायाखेड़ा विधानसभा क्षेत्र के विधायक रोहित वोरा, उनसे बात करेंगे कि सर, आज कांग्रेस के कई दिग्गज नेताओं में, जिसमें लालचंद कटारिया हैं, राजेंद्र यादव है, खिलाड़ीलाल बैरवा हैं और भी कई करीब बत्तीस नेताओं ने बीजेपी का दामन थामा है, तो क्या कारण है कि उन्होंने कांग्रेस क्यों छोड़ी?
इसमें से टोटल जो नेताओं ने आज कांग्रेस छोड़ी, वो मैंने लिस्ट देखी, उसमें से सिर्फ चार नेता ऐसे हैं जिनसे कि मैं मानता हूं कि वो उनने कांग्रेस छोड़ी है तो कांग्रेस को नुकसान होगा। लालचंद कटारिया, राजेंद्र यादव जी, विजयपाल जी और विजयपाल जी के फादर। ये चार ऐसे नेता हैं जिनने कांग्रेस छोड़ी है, उससे कांग्रेस को नुकसान होगा, मैं ये मानता हूँ। बट हर आदमी का एक पर्सनल रीज़न होता है कोई ना कोई पार्टी छोड़ने का, उनका कोई ना कोई पर्सनल रीज़न रहा होगा, उनने उस तरीके से पार्टी छोड़ी है। अब खिलाड़ीलाल बैरवा को वो कांग्रेस में रह के भी क्या करते, वो इंडिपेंडेंट खड़े हुए, तेरह सौ निन्यानवे वोट आए। उनने क्या उनका कंट्रीब्यूशन है बसेड़ी में? एक सिंगल चीज़ का उनका कंट्रीब्यूशन नहीं है। लोग बाग थक गए थे उनकी शक्ल देख के, पाँच साल में ही उनसे थक लिए थे। इंडिपेंडेंट खड़े हुए, तेरह सौ निन्यानवे वोट आए। वो तो अच्छा हुआ कि कांग्रेस से चले गए तो बीजेपी में चले गए। अब बीजेपी वाले समझेंगे कि उनने किस नेता को लिया।
तो मेरा तो ये आपको कहना है और इसी तरीके से आप देखोगे, आज कांग्रेस में भी दो ज्वाइनिंग, ये इलेक्शन से पहले एक सतत प्रक्रिया है जो हमारे यहाँ डेमोक्रेसी में चलती है। हमारे यहाँ आज हिसार से जो एमपी थे वीरेंद्र सिंह जी का जो बेटा है उसने जो एमपी थे उनने ज्वाइन करी और वीरेंद्र सिंह जी वीरेंद्र सिंह जी सर छोटू राम जी के वंशज हैं, जाट समाज में जिनकी बहुत बड़ी इज्जत है, आज उनने वापस कांग्रेस ज्वाइन करी है, जो कि एक बहुत ही कांग्रेस के लिए सुखद news है कि उन लोगों ने कांग्रेस वापस ज्वाइन करी है। तो मेरा आपसे कहना है कि चुनाव से पहले ये होता रहता है, कुछ लोग आते हैं कुछ लोग जाते हैं, इससे कोई बहुत बड़ा फर्क किसी भी पार्टी को बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता।
लालचंद कटारिया हुए, राजेंद्र यादव हुए, ये आपके काफी नजदीकी थे, पारिवारिक संबंध थे, क्या कारण रहे, क्या परिस्थिति थी इन्होंने कांग्रेस को छोड़ा?
देखिए, हर आदमी की अपनी अलग-अलग परिस्थिति होती है। किसी को ईडी की प्रॉब्लम हो जाती है, किसी को कुछ प्रॉब्लम हो जाती है, हर आदमी की अलग-अलग परिस्थिति है। अब उसको मैं, क्योंकि मेरे इतने पारिवारिक और इतने अच्छे संबंध हैं, उसको मैं टीवी के सामने डिस्कस नहीं करना चाहता, बट हर आदमी की अपनी अलग-अलग परिस्थिति है। उनने क्यों छोड़ा, कैसे छोड़ा, वो तो हम जब बैठेंगे तब अंदरूनी बात पता पड़ेगी कि भाई क्यों छोड़ा, क्या उनकी प्रॉब्लम थी, कांग्रेस ने क्या प्रॉब्लम उनकी सॉल्व नहीं करी। जब हम बैठेंगे साथ तब उनसे डिस्कस होगा।
नेताओं का कहना है कि अशोक गहलोत के कारण उन्होंने पार्टी को छोड़ा है।
तो ये अशोक गहलोत ने तो उनको मंत्री बनाया, यदि मंत्री नहीं बनाया हुआ होता, होता तो अशोक गहलोत की कोई गलती होती। अशोक गहलोत ने लालचंद जी को मंत्री बनाया, पूरे पाँच साल आप वहाँ पर कृषि मंत्री थे, बाबूजी उनके गृह राज्य मंत्री थे, कॉलेज एजुकेशन उनके पास था जो उनने अच्छी तरीके से चलाया। दोनों ने अपने डिपार्टमेंट्स में बहुत अच्छा काम किया। उनने तो कहीं पब्लिक प्लेटफॉर्म पे ये कहा नहीं। हर आदमी की अलग-अलग परिस्थिति है। मैं यही कह रहा हूँ, आप परिस्थिति वशी आदमी कोई छोड़ता है, कोई परिस्थिति ऐसी बनी होगी, कोई सर्कमस्टेंस ऐसे बने होंगे कि उनको पार्टी छोड़नी पड़ी।
खिलाड़ीलाल बैरवा का कहना है कि कांग्रेस में अनदेखी की जा रही थी उनकी।
खिलाड़ीलाल बैरवा मुश्किल से एमपी बने थे यहाँ पर, उनको विधायक बना दिया कांग्रेस ने। अब वो कांग्रेस के खिलाफ ही बोलने लगे। उनका कंट्रीब्यूशन बताओ ना धौलपुर की पॉलिटिक्स में क्या है। आपको भी पता है वो क्या करने आते थे, महीने में एक दो दिन के लिए आते थे, सर्किट हाउस में रुकते थे, वहीं जन सुनवाई करके चले जाते। यदि इतने ही बड़े नेता थे तो वो कम से कम इंडिपेंडेंट खड़े हुए। कोई भी आज एमएलए इंडिपेंडेंट खड़ा होता है जिसका कोई वजूद होता है, वो कम से कम दस बीस हजार वोट तो लेके जाता है, उसको तेरह सौ निन्यानवे वोट मिले थे। इसीलिए तो मैं कह रहा हूं हमने कोई लूज नहीं करा है कोई भी चीज खिलाड़ीलाल बैरवा के जाने से। अच्छा हुआ खिलाड़ीलाल जी बैरवा कांग्रेस छोड़ के बीजेपी में चले गए और मैं उनको शुभकामना देता हूं कि वो बीजेपी में जाके बहुत अच्छा काम।
rajasthan की बात करें, लोकसभा चुनाव है तो कांग्रेस नेताओं के बीजेपी में जाने से कांग्रेस कमजोर नजर आती हुई दिख रही है।
जो आदमी पार्टी छोड़ के जाता है उसका रिप्लेसमेंट तुरंत पार्टी में आ जाता है। सब आदमी, ये एक कंपटीशन है जो हमारे पार्टी में भी चलता है और सब जगह चलता है। जहां पर भी स्पेस क्रिएट हो जाती है दूसरा आदमी उसको टेक ओवर कर लेता है उस स्पेस को। तो मैं ऐसा नहीं मानता कि भाई ये तीन आदमी गए हैं तो उससे कांग्रेस कमज़ोर हो रही है। कांग्रेस कोई कमज़ोर नहीं हो रही। आगे आने वाला चुनाव है, वो चुनाव बताएगा कि किस तरह से होगा। भाई अभी हम पच्चीस जीरो हैं, दो बार से हम पच्चीस जीरो हैं, तो हमारे पास लूज करने के लिए तो कुछ है नहीं, हमारे पास तो गेन करने के लिए ही है। यदि हम पाँच छह सीटें भी जीतते हैं तो that means we have gained. फिर तो आप ये मानोगे ना that we have gained. तो हमारे पास for losing we have nothing. भाई पच्चीस जीरो दो बार हुआ है तो हमारे पास तो कुछ है ही नहीं लूज करने को। छब्बीस सीटें तो बीजेपी जीतेगी नहीं पच्चीस में से। हमारे को तो यही कोशिश है कि हम पांच छह सीटें जीतें, बीजेपी को बताएं कि कांग्रेस का भी यहाँ वजूद उतना ही है। आज विधानसभा चुनाव हुए थे, उसमें क्या डिफरेंस था? Difference was only one point seven five percent of the votes, that was the difference. और मोदी जी ने खूब चुनाव प्रचार करा, अपने नाम से चुनाव प्रचार करा, तो इसमें इस बहुत ज्यादा डिफरेंस तो था नहीं, जबकि हमें राइट ऑफ कर दिया था। हमारा वोट शेयर भी बढ़ा, हमारे को 38.5 मिले थे, इस बार हमारे को 39 मिले, तो हमारा वोट शेयर भी बढ़ा। सरकार ने अच्छा काम किया था, अशोक गहलोत की सरकार ने अच्छा काम किया था, गरीबों के बीच में बहुत अच्छा काम करा था, हमारी फ्लैगशिप योजनाएं अच्छी थी। बट क्या वो रीजन रहे कि हम उनको काउंटर नहीं कर पाए, वो एक विचारणीय हमारे में अभी भी मंथन चलता है कि भाई ऐसा हमने क्या करा जो हम जीत नहीं पाए। ये एक मंथन का पॉइंट है जो हमारे बीच में नेताओं में चलता रहता है और उस पर हम कोई ना कोई निष्कर्ष पे जल्दी आएंगे कि कहाँ हमारे से गलती।
खिलाड़ीलाल बैरवा पहले अशोक गहलोत के नजदीक हुआ करते थे, फिर सचिन पायलट के नजदीक हो गए, अब उन्होंने कांग्रेस को छोड़ दिया।
ये कांग्रेस की उथल पुथल नहीं है, ये एक व्यक्ति विशेष की है। जो आदमी देखता है मेरे को यहाँ से कुछ मिल जाए तो मैं उसके साथ हो लूं, मेरे को वहां से कुछ मिल जाए तो मैं उसके साथ। ये एक व्यक्ति विशेष की जो महत्वाकांक्षा है वो है। उनकी महत्वाकांक्षा थी कि मुझे डिप्टी चीफ मिनिस्टर बना दिया जाए। अरे यार, पहली बार के एमएलए कोई डिप्टी चीफ मिनिस्टर बना रहा है क्या? आप सब जगह अनाउंस करते फिरते थे, आपको भी अनाउंस करा, धौलपुर के पेपरों में निकलवा दिया कि मैं डिप्टी चीफ मिनिस्टर बन जाऊंगा। कौन डिप्टी चीफ मिनिस्टर बना रहा है? आप में ऐसा क्या करिश्मा है जो आपको डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनाओ? आप में बोलने की ताकत ऐसी क्या है जो आप डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनाओ आप? तो ये तो धन्यवाद हो बीजेपी को कि बीजेपी ने उनको ले लिया और कांग्रेस से अलविदा कह गए, वो बहुत अच्छा।
आप तीन नेताओं की बात कर रहे थे, तो लोकसभा के चुनाव में इन कांग्रेस को नुकसान हो सकता है क्या इनके बीजेपी में जाने से?
देखिए, ये हमें अभी आकलन करना पड़ेगा, ये अभी हम मैं यहाँ बैठे हुए नहीं कह सकता क्योंकि मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी और ना मेरे बिल्कुल जग, जिलों के बगल में है। बट हाँ, ये इंपॉर्टेंट लीडर्स थे कांग्रेस के लिए, कांग्रेस छोड़ के गए हैं। अब ये हमारे को वहाँ देखना पड़ेगा कि इनके हमारे को क्या रिप्लेसमेंट्स मिलते हैं, हम किस तरह से इनको रिप्लेस करेंगे, किस तरह से।
हम आगे बढ़ेंगे, वो हमारे को अभी बैठ के हमें मंथन करना पड़ेगा कि इस पर हमारे को क्या नुकसान और क्या फायदा।
अंतिम सवाल है कि कांग्रेस में जो अब लिस्ट आने वाली है उसमें rajasthan में जो कांग्रेस के विधायक हैं, पूर्व मंत्री हैं, पूर्व विधायक हैं, वो चुनाव मैदान में होंगे क्या?
बिल्कुल होंगे। जो जिताऊ कैंडिडेट होगा कांग्रेस के लिए उनको चुनाव लड़ना चाहिए, चाहे वो सीनियर हो, चाहे जूनियर हो, चाहे विधायक हो, चाहे कोई भी हो। भाई आज वेणुगोपाल जी जो राज्यसभा के मेंबर हैं rajasthan से, उनको चुनाव लड़ा रहे हैं ना केरला में। तो दिस शोज कि कांग्रेस बिल्कुल सीरियस है चुनावों के लिए। हम बिल्कुल सीरियस हैं, हमारे चाहे सीनियर नेता हो, चाहे जूनियर नेता हो, चाहे कोई भी हो, जो जिताऊ कैंडिडेट होगा कांग्रेस उनको टिकट देगी और उनको चुनाव लड़ना चाहिए और मुस्तैदी से चुनाव लड़ेंगे।
कांग्रेस के तीन नेताओं के बीजेपी में जाने के बाद में कांग्रेस मंथन करेगी और उसको देखते हुए कि क्या तैयारी की जावे आगामी लोकसभा चुनावों को लेकर के और उसके तहत काम करेगी और जल्दी सूची आने वाली है। कांग्रेस के पूर्व विधायक, वर्तमान विधायक और पूर्व मंत्री मैदान में हो सकते हैं, लेकिन चुनाव की बात की जावे तो लोकसभा चुनाव में कांग्रेस के जो दिग्गज नेता आज बीजेपी में गए, कहीं ना कहीं कांग्रेस को नुकसान उठाना पड़ सकता है। उमेश मिश्रा, धौलपुर, rajasthan.